हेलो एवरीवन, इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे nucleus के स्ट्रक्चर एंड उसके फंक्शन के बारे में। तो हम लोग इसको डायग्राम की मदद से सबसे पहले समझेंगे, उसके बाद इसको इसकी थ्योरी की मदद से पढ़ेंगे, क्योंकि यदि आप लोग को इसका डायग्राम समझ में आ गया तो थ्योरी आप लोग बहुत ही आसान से समझ लेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम लोकेशन देख लेते हैं कि जो nucleus है जिसके बारे में हम लोग को इसका स्ट्रक्चर और फंक्शन पढ़ना है, ये पाया कहाँ जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे, ये आप लोग को एक यूकैरियोटिक सेल दिखाया गया है। इस सेल के अंदर यहाँ पे आप लोग को nucleus देखने को मिल रहा होगा। तो लोकेशन पता चल गया होगा कि जो nucleus होता है वो एक सेल के अंदर आप लोग को देखने को मिलेगा, वहाँ पे पाया जाता है। ठीक है, अब एक सेल में एक भी nucleus हो सकता है और एक से अधिक भी nucleus हो सकता है। ठीक है, अब हम लोग कुछ बेसिक चीज़ें जान लेते हैं जो कि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में nucleus से पूछे जाते हैं, जैसे कि nucleus का खोज किसने किया है और किस सन में किया है। तो nucleus का खोज जो है रॉबर्ट ब्राउन ने किया है 1831 ईस्वी में। 1831 ईस्वी में रॉबर्ट ब्राउन ने nucleus का खोज किया था। ठीक है, और सेल का खोज यदि पूछ दिया जाए कि सेल का खोज किसने किया है, तो सेल का खोज रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने किया है 1665 ईस्वी में। ये दोनों आप लोग अच्छे से याद रखिएगा कि यदि आप लोग से पूछ दिया जाए सेल का खोज किसने किया, तो सेल का खोज रॉबर्ट हुक ने 1665 ईस्वी में किया है। वही nucleus का खोज किसने किया है, तो nucleus का खोज रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 ईस्वी में किया है। अब हम लोग nucleus के स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं कि nucleus के स्ट्रक्चर में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। तो जैसे कि आप लोग को पता होगा, जो कि एक सेल होता है वो चारों तरफ से एक मेम्ब्रेन के द्वारा घिरा होता है, जिसको क्या कहते हैं हम, सेल मेम्ब्रेन या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। ये सेल देखिए चारों तरफ से क्या है, एक मेम्ब्रेन के द्वारा घिरा हुआ है, जिसको हम क्या कहते हैं, सेल मेम्ब्रेन या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन कह रहे हैं। उसी तरीके से एक जो nucleus होता है वो भी चारों तरफ से एक मेम्ब्रेन के द्वारा घिरा हुआ होता है, जिसको कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या फिर न्यूक्लियर इन्वेलप कहते हैं। ठीक है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या फिर न्यूक्लियर इन्वेलप कहते हैं। अब जैसे कि एक सेल के अंदर क्या भरा होता है, साइटोप्लाज्म भरा होता है, ठीक उसी तरीके से एक nucleus के अंदर क्या भरा होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म भरा होता है। और nucleus के अंदर आप लोग को एक डेंस संरचना दिखाई देती है, जिसको क्या कहा जाता है, इस तरीके से न्यूक्लियोलस कहा जाता है। ये न्यूक्लियोलस आरएनए का बना हुआ होता है और ये जो रेड रेड आप लोग को राइबोसोम्स दिखाई देता है, इस राइबोसोम्स को बनाने का काम भी ये न्यूक्लियोलस ही करता है। इसलिए इस न्यूक्लियोलस को फैक्ट्री ऑफ द राइबोसोम्स भी कहा जाता है, राइबोसोम का फैक्ट्री भी कहा जाता है, क्योंकि राइबोसोम्स को बनाने का काम ये न्यूक्लियोलस ही करता है। और ये जो nucleus होता है, nucleus को क्या कहा जाता है, तो control centre of the cells कहा जाता है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा, क्योंकि पूरे एक सेल को कंट्रोल करने का काम क्या करता है, तो nucleus ही करता है, इसलिए nucleus को control centre of the cells कहा जाता है। आगे देखिए, आगे आप लोग देखेंगे तो जो ये न्यूक्लियोप्लाज्म हमने आप लोग को बताया कि इसके अंदर क्या भरा होता है, भरा होता है। इसी न्यूक्लियोप्लाज्म में आप लोग को न्यूक्लियोलस भी देखने को मिला था और इसी में आप लोग को देखिए यहाँ पे थ्रेड लाइक इस तरीके से स्ट्रक्चर भी देखने को मिला, यानी धागेनुमा संरचना देखने को मिल रही है। ये जो धागेनुमा संरचना आप लोग को देखने को मिल रही है इसको क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है क्रोमेटिन। अब ये क्रोमेटिन हमारा टू टाइप्स का आप लोग को देखने को मिल रहा होगा। एक देखिए इस तरीके से डार्क कलर में आप लोग को देखने को मिल रहा है, जिसको क्या कहा जाता है, हेट्रोक्रोमेटिन कहा जाता है। क्या कहा जाता है, हेट्रोक्रोमेटिन कहा जाता है। और एक आप लोग को यहाँ पे देखिए इस तरीके से लाइट कलर में देखने को मिल रहा है, जिसको क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है यूक्रोमेटिन कहा जाता है। ठीक है, हेट्रोक्रोमेटिन कहा जाता है जो डार्क कलर में है और यूक्रोमेटिन कहा जाता है जो कि आप लोग को लाइट कलर में देखने को मिल रहा है। तो टोटल हमने आप लोग को इसमें क्या क्या बताया कि nucleus में आप लोग को क्या क्या देखने को मिलेगा। तो nucleus में हमने आप लोग को बताया कि जो nucleus होता है वो बाहर की तरफ से क्या होता है कि चारों तरफ से एक मेम्ब्रेन के द्वारा घिरा होता है, जिसको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहा जाता है। और ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है ये दो लेयर का बना होता है। बाहर का जो लेयर होता है उसको कहते हैं आउटर मेम्ब्रेन, अंदर का जो लेयर होता है उसको क्या कहा जाता है, इनर मेम्ब्रेन कहते हैं। और आउटर मेम्ब्रेन इनर मेम्ब्रेन के बीच एक स्थान पाया जाता है, एक खाली स्थान होता है, स्पेस होता है, जिसको क्या कहा जाता है, पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहा जाता है। और जो आउटर मेम्ब्रेन होता है ये क्या करता है कि इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ क्या होता है कि जुड़ा होता है। ठीक है, जो आउटर मेम्ब्रेन है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ जुड़ा होता है और आउटर मेम्ब्रेन पे ही जगह जगह पे आप लोग को राइबोसोम्स भी इससे अटैच दिखाई देते हैं। उसके बाद हमने आप लोग को बताया कि इसके अंदर क्या पाया जाता है, न्यूक्लियोलस पाया जाता है। न्यूक्लियोलस को फैक्ट्री ऑफ द राइबोसोम्स कहा जाता है क्योंकि राइबोसोम्स को बनाने का काम क्या करता है, न्यूक्लियोलस ही करता है। ये डेंस होता है और ये राइबोसोम का जो आर आर एन ए होता है उससे मिलकर के ये न्यूक्लियोलस बना होता है। आगे हमने आप लोग को बताया कि इसके अंदर क्या पाया जाता है, आप लोग को क्रोमेटिन भी दिखाई देगा, जो कि क्रोमेटिन जो होता है ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, जो कि आप लोग का जेनेटिक मटेरियल जो कि डीएनए है उसको कंटेन करके रखा रहता है। ये क्रोमेटिन के ही अंदर हमारा डीएनए पाया जाता है। ठीक है, ये जो डीएनए होता है ये एक हेरिडेटरी मटेरियल होता है जो कि वन जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास आउट होता रहता है। और क्रोमेटिन जो होता है ये टू टाइप का होता है, एक होता है हेट्रोक्रोमेटिन जो कि हमारा डेंस होता है यानी डार्क कलर स्टेन आप लोग को दिखाई देता है, और एक होता है यूक्रोमेटिन जो कि लूजली पैक्ड स्ट्रक्चर होता है जो कि आप लोग को देखेंगे तो लाइट कलर में दिखाई देता है। ठीक है, जब हमारे डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन होना होता है तो वो जो होता है इस यूक्रोमेटिन का ही होता है क्योंकि ये लूजली पैक होता है इसलिए। अब हम लोग इसको इसके थ्योरी की मदद से समझ लेते हैं कि हम लोग क्या-क्या इसमें देखे हैं। ठीक है, जिससे कि आप लोग को ज़्यादा आसानी से समझ में आएगा। आप देखिए, हमने आप लोग को बताया the nucleus in the eukaryotic cells like the control centre of the cells. तो जो Nucleus होता है किसी भी यूकैरियोटिक सेल्स में, उसको क्या कहा जाता है, control centre of the cells. सीधे सीधे nucleus को क्या कहा जाता है, control centre of the cells कहा जाता है। आगे है इट होल्ड, ये जो nucleus होता है ये किसको अपने अंदर रखता है, तो डीएनए को रखता है, जो कि डीएनए क्या करता है कि किसी भी एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है, जैसे कि सेल का ग्रोथ हो गया और सेल का रिप्रोडक्शन करना हो गया, इसको क्या करता है, कंट्रोल करने का काम करता है। आगे बताया गया है यदि एक जनरल में देखें तो सभी सेल्स जितने भी यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं उसके पास एक ही nucleus देखने को आप लोग को मिलेगा। ठीक है, सामान्यतः सभी सेल्स में एक ही nucleus देखने को मिलेंगे, लेकिन सब यूकैरियोटिक सेल्स, कुछ ऐसे यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं जिसमें जो कि ई न्यूक्लिएटेड होते हैं, यानी उसमें एक भी nucleus देखने को नहीं मिलता है। जैसे कि एग्जांपल्स देख लीजिए कि वो कौन से सेल हैं जिसमें एक भी nucleus नहीं होता है, तो रेड ब्लड सेल्स यानी आरबीसी। आरबीसी जो होता है उसमें एक भी nucleus नहीं देखने को मिलता है, वो कैसा होता है, ई न्यूक्लिएटेड सेल्स होता है। ठीक है, और जो, जो भी ऐसे सेल्स है जिसमें nucleus नहीं पाया जाता है ना, उसका लाइफ स्पान देखेंगे तो बहुत ही कम होता है। जैसे कि आरबीसी कितना दिन तक जिंदा रहता है, 120 डेज तक ही जिंदा रह पाता है, उसके बाद क्या होता है, आरबीसी का डेथ हो जाता है। ठीक है, आगे देखिए, आगे बताया गया है whereas some are multi nucleated, वहीं पे कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जिसमें कि क्या होता है, एक से अधिक nucleus पाया जाता है। ठीक है, जैसे कि स्लाइम मोल्ड्स, इसमें क्या होता है, एक से अधिक nucleus पाया जाता है। तो ये आप लोग को समझ में आ गया। अब हम लोग इसके स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं कि nucleus का स्ट्रक्चर में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। तो nucleus के स्ट्रक्चर में यदि आप देखेंगे तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हो गया, न्यूक्लियोप्लाज्म हो गया, क्रोमोसोम्स हो गया एंड न्यूक्लियोलस हो गया, ये आप लोग को देखने को मिलेगा। तो अब हम एक एक करके सबके बारे में देख लेते हैं कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म क्या होता है, क्रोमोसोम क्या होता है एंड न्यूक्लियोलस क्या होता है। ठीक है, तो देखिए न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात करते हैं सबसे पहले, जो कि हमने आप लोग को बताया था कि nucleus के चारों तरफ एक मेम्ब्रेन पाई जाती है जिसको हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। अब इस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में आपने क्या देखा था कि ये क्या था, ये डबल लेयर था। ठीक है, दो लेयर से मिलकर के बना होता है, एक होता है आउटर लेयर, एक होता है इनर लेयर, और इसके बीच का जो स्पेस था हमने आप लोग को बताया, इसके बीच के जो स्पेस ये है, ये इस स्पेस को क्या कहा जाता है, इस स्पेस को कहा जाता है पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहा जाता है। जो खाली स्थान पाया जा रहा है इसको क्या कहा जा रहा है, पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहा जा रहा है। और इस nucleus में हमने आप लोग को और बताया था कि इस nucleus में जगह जगह पे, सॉरी, ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है इसमें जगह जगह पे आप लोग को क्या देखने को मिल रहा है, पोर देखने को मिल रहा है। और इस पोर को क्या कहते हैं हम, न्यूक्लियर पोर के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ये न्यूक्लियर पोर क्या करता है, इस न्यूक्लियर पोर के द्वारा जितने भी मैक्रोमोलिक्यूल होते हैं वो अंदर बाहर आया जाया करते हैं। ठीक है, ये चीज़ें हमने आप लोग को इसमें बताया है, तो वही चीज़ें आप लोग को यहाँ पे इसमें पढ़ना है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग पहले इसको पढ़ लेते हैं ताकि अच्छे से समझें। तो देखिए इसमें बताया गया है the nuclear membrane is double layer structure. Nuclear membrane क्या होता है, ये डबल लेयर स्ट्रक्चर होता है that encloses the content of the nucleus. ये क्या करता है कि जितना भी nucleus के अंदर जितना भी कंटेंट है उसको क्या करता है, घेर करके रखता है, यानी चारों तरफ से घेरा हुआ होता है। जैसे कि nucleus के अंदर कौन कौन से कंटेंट है, यहाँ पे देखिए nucleus के अंदर क्या क्या है, nucleus के अंदर क्या है, यहाँ पे न्यूक्लियोलस हो गया, ठीक है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर क्या है, न्यूक्लियोलस हो गया, उसके बाद यहाँ पे ये न्यूक्लियोप्लाज्म हो गया, ये क्रोमेटिन हो गया, तो ये nucleus का कंटेंट है ना। तो इसको चारों तरफ से ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है या फिर न्यूक्लियर इन्वेलप है, इसको चारों तरफ से क्या किया है, घेर करके रखा है ना, चारों तरफ से पैक किया हुआ है, वही चीज़ इसे यहाँ पे बताया गया है। आगे क्या बताया गया, the outer layer of the membrane is connected to endoplasmic reticulum. जो आउटर मेम्ब्रेन होता है इसका वो किससे कनेक्टेड होता है, ये देखिए आउटर मेम्ब्रेन जो है वो किससे कनेक्टेड है, तो ये जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, उससे कनेक्टेड होता है। ठीक है, और यहाँ पे लिख सकते हैं कि राइबोसोम से भी कनेक्टेड होता है, क्योंकि आउटर मेम्ब्रेन पे जगह जगह राइबोसोम्स भी देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो वो भी आप लिख सकते हैं। आगे बताया गया है लाइक द सेल मेम्ब्रेन, जैसे कि सेल मेम्ब्रेन कैसा होता है, लिपिड बाई लेयर का बना होता है ना, लिपिड का दो लेयर के द्वारा क्या होता है, हमारा सेल मेम्ब्रेन बना होता है। उसी तरीके से जो हमारा न्यूक्लियर इन्वेलप या फिर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है वो भी कंसिस्ट किया रहता है phospholipid that form a lipid bilayer, जो कि लिपिड बाईलेयर का बना होता है, फास्फोलिपिड का ये भी बनता है। ठीक है, जैसे कि हमारा ये जो सेल मेम्ब्रेन है, ये सेल मेम्ब्रेन या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी आप देखेंगे तो ये जो होता है फॉस्फोलिपिड बाईलेयर का बना होता है। उसी तरीके से ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है ये भी सेल मेम्ब्रेन की ही तरह जो होता है फॉस्फोलिपिड बाईलेयर का बना हुआ होता है। आगे अब हम इसके बारे में बात करें तो आगे देखिए क्या बताया गया है, the nucleus communicate with the remaining of the cells और the cytoplasm through several opening called nuclear pore. ठीक है, जो nucleus होता है किस तरीके से जो होता है कि जो सेल के साइटोप्लाज्म से जो होता है कम्युनिकेट करता है, तो इस न्यूक्लियर पोर के द्वारा करता है। ये जैसे देखिए यहाँ पे इसी में हम बात करते हैं तो आप ज़्यादा आसानी से समझेंगे। देखिए यहाँ पे ये क्या है, nucleus है। ठीक है, अब nucleus के बाहर ये सब क्या भरा है, साइटोप्लाज्म भरा है। अब इस साइटोप्लाज्म से ये जो nucleus है ये किस तरीके से कम्युनिकेट करेगा, तो यहाँ पे देखिए ये जो न्यूक्लियर पोर यहाँ पे ये दिखाया गया है ना, इसी न्यूक्लियर पोर के द्वारा क्या होता है कि इस साइटोप्लाज्म के द्वारा ये क्या करता है, कम्युनिकेट करता है। कैसे, तो देखिए कैसे करेगा। ये हमारा जो न्यूक्लियोलस है, जो कि यहाँ पे ये क्या है, न्यूक्लियोलस है, ये न्यूक्लियोलस ही है जो हमारा राइबोसोम्स होता है, राइबोसोम्स को बनाने का काम क्या करता है, ये न्यूक्लियोलस होता है, तभी तो इसको क्या कहा जाता है, फैक्ट्री ऑफ द राइबोसोम्स कह रहे हैं। ठीक है, तो ये राइबोसोम्स जब बन गया तो ये राइबोसोम्स हमारा इसी न्यूक्लियर पोर से होता हुआ कहाँ पे आएगा, इस साइटोप्लाज्म में आता है। और इस राइबोसोम्स को बनाने के लिए इस nucleus को किसकी आवश्यकता होती है ना, तो प्रोटीन की आवश्यकता होती है। तो प्रोटीन किसके द्वारा जाता है, तो इसी न्यूक्लियर पोर के द्वारा इस साइटोप्लाज्म से प्रोटीन कहाँ पे गया रहता है, इसके nucleus के अंदर जाता है। ठीक है, तो जो होता है कम्युनिकेशन का तो काम हो रहा है ना, तो ये किसके द्वारा हो रहा है, इसी न्यूक्लियर पोर के द्वारा होता रहता है। ठीक है, ये समझ में आ गया होगा आप लोग को कि nucleus कम्युनिकेशन किसके द्वारा करता है, तो इस न्यूक्लियर पोर के द्वारा करता रहता है।
आगे बताया गया है सच न्यूक्लियर पोर, ये जो न्यूक्लियर पोर है आर द साइट होता है एक्सचेंज ऑफ लार्ज मॉलिक्यूल, जैसे कि प्रोटीन हो गया एंड आरएनए हो गया, ठीक है। ये क्या है, हमारे जो लार्ज मॉलिक्यूल होते हैं इसके एक्सचेंज करने के लिए क्या करता है, एक साइट देता है, एक रास्ता देता है। जैसे कि हमने आप लोग को बताया ना कि जो न्यूक्लियोलस होता है, न्यूक्लियोलस हमारा बनाता है राइबोसोम को। तो राइबोसोम को बनाने के लिए न्यूक्लियोलस को किसकी आवश्यकता होती है, प्रोटीन की आवश्यकता होती है। तो प्रोटीन हमारे साइटोप्लाज्म से जो होता है न्यूक्लियर पोर के द्वारा कहाँ पे जाता है, न्यूक्लियोलस के पास जाता है, ठीक है। तो एक्सचेंज के लिए क्या करता है, इसी न्यूक्लियर पोर की ही सहायता से होता रहता है बिटवीन न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म, ठीक है। आगे बताया गया है और फ्लूइड फील्ड स्पेस, एक जो फ्लूइड फील्ड स्पेस होता है जिसको कि पेरी न्यूक्लियर स्पेस भी कहते हैं, जो कि प्रेजेंट होता है between the two layer of nuclear membrane, यानी outer layer and inner layer. ये जो आउटर लेयर हो गया और ये जो इनर लेयर हो गया, इसके बीच का जो स्पेस होता है इसी को हम क्या कहते हैं, पेरी न्यूक्लियर स्पेस भी कहा जाता है, ठीक है। ये आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग देख लेते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म के बारे में। आप लोग को न्यूक्लियर मेम्ब्रेन समझ में आ गया कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में हमने आप लोग को क्या बताया था। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में हमने आप लोग को यही बताया कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होता है, जैसे कि हमारा सेल मेम्ब्रेन हमारे लिपिड फास्फोलिपिड बाईलेयर का बना होता है, उसी तरीके से न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी हमारा फास्फोलिपिड बाईलेयर का बना हुआ होता है। और ये जो आउटर मेम्ब्रेन होता है सेल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का, वो किससे कनेक्टेड होता है, तो वो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा एंड राइबोसोम के द्वारा क्या होता है, कनेक्टेड होता है। और इन दोनों के जो आउटर मेम्ब्रेन होता है और जो इनर मेम्ब्रेन होता है, इसके बीच एक स्पेस पाया जाता है। उस स्पेस का नाम क्या होता है, तो उस स्पेस को हम कहते हैं पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहा जाता है। और जो होता है, और इसमें बताया गया कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है इसमें जगह जगह पे आप लोग को पोर देखने को मिलता है। ये पोर क्या करता है, एक साइट प्रदान करता है जिसके द्वारा जो भी मैक्रोमोलिक्यूल होते हैं, जैसे कि प्रोटीन हो गया, आरएनए हो गया, ये क्या होता है कि सेल के अंदर जो एक न्यूक्लियस के अंदर भी जा सकते हैं और इसी पोर के द्वारा न्यूक्लियस से बाहर भी आ सकते हैं, क्योंकि जो न्यूक्लियो सो न्यूक्लियोलस होता है, ये न्यूक्लियोलस ही हमारा राइबोसोम्स को बनाने का काम करता है। तो जब राइबोसोम्स को बनाने का काम करता है ये न्यूक्लियोलस, तो इसको किसकी आवश्यकता होती है, प्रोटीन की आवश्यकता होती है एंड आरएनए की आवश्यकता होती है। तो इसके पास आरएनए तो होता है लेकिन प्रोटीन नहीं होता। तो प्रोटीन को कहाँ से ये लाता है, तो इसी न्यूक्लियर पोर के द्वारा साइटोप्लाज्म से प्रोटीन को अंदर की तरफ लाता है और बनाता है राइबोसोम को। अब इस राइबोसोम्स जो बना हुआ है, इस राइबोसोम्स को इसी न्यूक्लियर पोर के द्वारा क्या करता है, साइटोप्लाज्म में वापस भेज देता है। तो ये क्या होता है, साइटोप्लाज्म से कम्युनिकेशन करने का काम भी इस न्यूक्लियर पोर के द्वारा ही होता है, ठीक है। यही चीज़ आप लोग को इतना हमने आप लोग को बताया है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म के बारे में, जो कि ये आप लोग को अंदर एक जिलेटिनस सबस्टांस न्यूक्लियस के अंदर भरा हुआ है, इसी को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। तो इस न्यूक्लियोप्लाज्म के बारे में देख लेते हैं कि ये न्यूक्लियोप्लाज्म होता क्या है।
देखिए nucleoplasm is the gelatinous substance, ये एक जिलेटिनस सबस्टांस होता है with in the nuclear envelope, यानी जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है उसके अंदर हमारा क्या भरा हुआ होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म भरा होता है, ठीक है। इसी को हम कैरियोप्लाज्म के नाम से भी जानते हैं। आगे बताया गया है this semi aqueous material is similar to cytoplasm. ये क्या होता है, बिल्कुल सिमिलर होता है साइटोप्लाज्म की ही तरह सिमिलर होता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पे ये क्या है, जैसे कि ये सेल के अंदर क्या भरा हुआ है, साइटोप्लाज्म चारों तरफ से भरा हुआ है ना, उसी तरीके से nucleus के अंदर क्या भरा है, चारों तरफ से न्यूक्लियोप्लाज्म प्लाज्म इसमें भरा हुआ है। अब ये बिल्कुल सिमिलर होता है जैसे कि हमारा साइटोप्लाज्म होता है जो कि वाटर हो गया, डिजोल्व साल्ट हो गया, एंजाइम्स हो गया, इससे मिलकर के बना है। ठीक उसी तरीके से ये भी हमारा जो न्यूक्लियोप्लाज्म होता है वो भी इन्हीं इन्हीं चीज़ों से मिलकर के क्या होता है, बना हुआ होता है, ठीक है। इसलिए कैसा होता है, ये सिमिलर होता है साइटोप्लाज्म की तरह। एंड कंपोज्ड मेनली ये किससे किससे मिलकर बना है, तो वाटर हो गया, डिजोल्व साल्ट हो गया, एंजाइम्स हो गया, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हो गए, इन सभी चीज़ों से ये मिल करके ये न्यूक्लियोप्लाज्म जो होता है वो बना हुआ होता है। आगे अब हम देख लेते हैं न्यूक्लियोलस की बात कर लेते हैं। तो न्यूक्लियोलस आपने देखा, न्यूक्लियोलस कहाँ पर है आप लोग को दिखा देते हैं। ये देखिए सेल के अंदर, सॉरी nucleus के अंदर यहाँ पे क्या होता है, एक डेंस लाइक संरचना आप लोग को दिखाई दे रही है, डेंस, जो कि इसको हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोलस कहते हैं। तो अब हम इस न्यूक्लियोलस की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए न्यूक्लियोलस जो होता है ये कंटेन है within the nucleus is a dense. Nucleus के अंदर क्या पाया जाता है, न्यूक्लियोलस पाया जाता है। एक डेंस संरचना होती है जिसको क्या कहते हैं, न्यूक्लियर न्यूक्लियोलस कहते हैं। आगे membrane less structure composed of RNA, ये मेम्ब्रेन लेस स्ट्रक्चर होती है, यानी इसके चारों तरफ किसी भी प्रकार का मेम्ब्रेन नहीं पाया जाता है। जैसे कि आपने सेल के चारों तरफ देखा कि मेम्ब्रेन पाया जा रहा है जिसको सेल मेम्ब्रेन कह रहे हैं, nucleus के चारों तरफ मेम्ब्रेन पाया जा रहा है जिसको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कह रहे हैं, लेकिन न्यूक्लियोलस के चारों तरफ किसी भी प्रकार का मेम्ब्रेन नहीं पाया जाता है, ठीक है। ये मेम्ब्रेन लेस होता है और ये बना किससे होता है, तो ये आरएनए से बना होता है, मेनली आरआरएनए से बना होता है। आगे बताया गया है the nucleolus disappear when a cell undergoes division and is reformed after the completion of cell division, यानी ये न्यूक्लियोलस जो होता है डिसअपियर हो जाता है जब हमारा सेल कहाँ पे जाता है, सेल डिवीजन में जाता है, ठीक है। जैसे कि सेल डिवीजन में आप लोग देखे होंगे तो आप लोग को क्या देखने को मिलता है, चार स्टेज देखने को मिलता है। एक होता है प्रोफेज, एक होता है मेटाफेज, एक होता है एनाफेज, एक होता है टीलोफेज। ये चार फेज आप लोग को सेल डिवीजन में देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसमें जब हमारा सेल जो होता है प्रोफेज स्टेज में जाता है तब क्या होता है कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है एंड जो न्यूक्लियोलस होता है ये दोनों के दोनों क्या हो जाते हैं, डिसअपियर हो जाते हैं, यानी धीरे धीरे गायब हो जाते हैं। वही जब हमारा सेल टीलोफेज स्टेज में आता है तब क्या होते हैं, तब तक हमारा सेल डिवीजन कंप्लीट हो चुका रहता है। वहाँ पर हमारे जो सेल का कंटेंट है सब कुछ दो दो गुना बन चुका रहता है, हमारे सेल जो होता है डिवाइड कर चुका रहता है, तब उस समय क्या होता है कि टीलोफेज स्टेज में क्या होता है हमारा ये दोबारा से वापस आ जाता है। न्यूक्लियोलस हो गया, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हो गया, ये क्या होता है वापस आ जाता है, ठीक है। तो वही चीज़ जिसमें आप लोग को बताया गया है कि जो न्यूक्ली जो न्यूक्लियोलस होता है ये डिसअपियर हो जाता है जब हमारा सेल जो होता है जाता है सेल डिवीजन में, जब घुसता है तब, और after completion of cell division जब हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, तब क्या होता है कि बाद में हमारे ये क्या होता है कि बाद में ये वापस आ जाता है, ठीक है। आगे देखिए अब हम क्रोमोसोम्स की बात कर लेते हैं। न्यूक्लियोसोम्स के बारे में इतना ही बताया गया है और इसको आप यदि सॉरी न्यूक्लियोलस के बारे में इतना ही बताया गया है। यदि आप न्यूक्लियोलस के बारे में और भी कुछ लिखना चाहें तो आप क्या लिख सकते हैं कि न्यूक्लियोलस को हम क्या कहते हैं, फैक्ट्री ऑफ द राइबोसोम्स भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियोलस जो होता है राइबोसोम्स को बनाने का काम करता है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं क्रोमोसोम्स के बारे में, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं क्रोमेटिन के बारे में। जैसे कि यहाँ पे आप देखिए किसके किसके बारे में बात कर लिए, हमने न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बारे में बात कर लिया, हमने इस न्यूक्लियोप्लाज्म के बारे में बात कर लिया जो कि जिलेटिनस सबस्टांस है, जो कि वाटर से, डिजोल्व साल्ट से, एंजाइम से, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से मिल करके बना हुआ है। उसके बाद हमने बात कर लिया न्यूक्लियोलस के बारे में जो कि डेंस संरचना होता है जो कि nucleus के अंदर पाया जाता है। इसको फैक्ट्री ऑफ द राइबोसोम्स भी कहा जाता है क्योंकि ये राइबोसोम्स को बनाने का काम करता है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हमने बात कर लिया है। अब हम किसके बारे में बात करेंगे, अब हम बात करेंगे क्रोमेटिन के बारे में कि ये क्रोमेटिन क्या होता है, ठीक है, या फिर क्रोमोसोम कह सकते हैं। तो देखिए क्रोमोसोम के देखिए तो ये क्या होता है, क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर तो आप लोग ने बहुत देखा होगा। इस तरीके से क्या होता है, क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर होता है। ये जो क्रोमेटिन आप लोग को धागे नुमा ये जो संरचना अंदर दिख रही थी ना, यही क्या होता है, कंडेंस हो जाता है। यानी क्या होता है कि पास पास बिल्कुल से जैसे कि जो ऊन होता है उसको एक पे एक लपेटा जाता है ना, तो उसी तरीके से ये भी क्या होता है कि कंडेंस हो जाता है और किसका संरचना बना लेता है, तो इस क्रोमोसोम यानी इसका संरचना बना लेता है, ऐसा संरचना, ठीक है। तो देखिए इसके बारे में अब हम कुछ पढ़ लेते हैं। तो chromosomes consist of DNA. Chromosomes के अंदर क्या पाया जाता है, डीएनए। क्रोमोसोम्स डीएनए को कंसिस्ट किया जाता है क्योंकि इस तरीके से क्रोमोसोम्स होता है, इसके अंदर क्या पाया जाता है, डीएनए होता है, ठीक है। Which contain hereditary informations and instructions of cell growth, development and reproduction. जो कि क्या कंटेन किया रहता है, हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन। हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन जो कि हमारे डीएनए में ही होता है, जो कि हमारा वन जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास आउट होता रहता है, उस इंफॉर्मेशन को हम क्या करते हैं, हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन कहते हैं, ठीक है। एंड इंस्ट्रक्शंस जो कि सेल ग्रोथ के लिए, सेल डेवलपमेंट के लिए और उसके रिप्रोडक्शन के लिए होता है। इसको सबको कंटेन कौन किया रहता है, तो डीएनए ही कंटेन किया रहता है। आगे बताया गया है chromosomes are present in the form of strings of DNA and histones proteins called chromatin. जो क्रोमोसोम्स होते हैं ये प्रेजेंट होता है फॉर्म ऑफ स्ट्रिंग डीएनए, यानी कि इसके अंदर क्या होता है ना कि क्रोमेटिन ही कंडेंस होकर के हमारा क्रोमोसोम्स बनाता है, ये आप लोग मत भूलिएगा, तो इससे आप आसानी समझ लेंगे। ये क्रोमेटिन हमारा किससे बना होता है, तो क्रोमेटिन हमारा बना होता है डीएनए एंड हिस्टोन प्रोटीन से मिलकर के, ठीक है। डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन आपस में मिलते हैं और क्या बना लेते हैं, तो वो हमारे क्रोमेटिन को बनाते हैं। क्रोमेटिन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो इस तरीके से हमारे डीएनए होता है और जगह जगह पे क्या पाए जाते हैं, इस तरीके से हिस्टोन प्रोटीन पाए जाते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं क्रोमेटिन कहते हैं। अब यही क्रोमेटिन क्या होता है कि जब सेल को क्या करना पड़ता है, डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है। जब सेल को क्या करता है, डिवीजन फेज में जब सेल हमारा जाता है तब क्या होता है कि ये क्रोमेटिन कंडेंस हो जाता है, ठीक है। आपस में इसमें कंडेंसेशन स्टार्ट हो जाती है और इस तरीके से कंडेंसेशन हो जाता है कि ये ही जो होता है क्रोमेटिन इस तरीके का रूप ले लेता है, ठीक है। इसी के अंदर क्या होता है कि अब ये जो संरचना आप लोग को देखने को मिल रही है ना क्रोमेटिन की संरचना, ये इसके अंदर चला जाएगा और इस तरीके से इस तरीके से इसके अंदर भर जाता है और कैसा संरचना बन जाता है, इस तरीके से क्रोमोसोम्स लाइक संरचना इस तरीके से बना लेता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। आगे बताया गया है यहाँ पे when a cell is resting, जब हमारा सेल क्या होता है रेस्टिंग फेज में होता है, यानी नॉट डिवाइडिंग फेज में होता है, जब हमारा सेल डिवाइड नहीं कर रहा होता है तब क्या होता है, the chromosomes are organised into long elongated structure called chromatin. जब हमारा सेल्स डिवाइड नहीं कर रहा है तब तो ये क्रोमेटिन के ही फॉर्म में रहेगा, लेकिन जब हमारा सेल डिवाइड करने वाला होता है तब क्या होता है कि ये जो हमने आप लोग को बताया जब सेल डिवाइड नहीं कर रहा है तब की बात, यानी इंटरफेज की यदि आप बात कर ले तब इंटरफेज की बात करेंगे तो इंटरफेज में जो हमारा सेल होता है धागेनुमा संरचना, यानी यदि हम इंटरफेज की बात करें तो उसमें इस तरीके से जो होता है सेल के अंदर जो क्रोमोसोम्स होते हैं, सॉरी जो क्रोमेटिन होते हैं, इस तरीके से धागेनुमा संरचना ही इस तरीके से अपना रहते हैं, ठीक है, ऐसे ही फैले रहते हैं थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर में। वही जब क्या होता है सेल को क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है, तब यदि आप देखेंगे तो सेल का स्ट्रक्चर में उसमें जो होते हैं वो कैसे होते हैं, ये क्रोमेटिन इस तरीके से स्ट्रक्चर बना लिए रहते हैं, ठीक है, सेल के अंदर इस तरीके से स्ट्रक्चर बना लिए रहते हैं जिसको हम क्रोमोसोम्स कहते हैं। तो वही हमारा जो क्रोमेटिन था जो कि धागेनुमा संरचना इस तरीके से था, वही कंडेंस होकर के इस तरीके से स्ट्रक्चर बना लिया रहता है। तो वही बताया कि जब हमारे सेल को क्या करना रहता है, डिवाइड नहीं करना रहता है, तब तो क्रोमेटिन के ही फॉर्म में अपना पड़ा रहता है सेल के अंदर, लेकिन जब सेल को डिवाइड करना रहता है तब वो क्या होता है, क्रोमोसोम का फॉर्म ले लेता है, ठीक है, कंडेंसेशन की प्रक्रिया होती है, उसके बाद क्या होता है क्रोमोसोम में बन जाता है। तो ये टोटल हमने आप लोग को बता दिया। अब वही आप क्रोमेटिन में देखेंगे तो क्रोमेटिन हमारा क्या होता है, टू टाइप्स का होता है, एक होता है हेट्रोक्रोमेटिन, एक होता है यूक्रोमेटिन, ठीक है, एक होता है यूक्रोमेटिन, एक होता है हेट्रोक्रोमेटिन। हमने आप लोग को बताया था यूक्रोमेटिन कौन था, जो कि लाइटली आप लोग को देखने को मिल रहा था। इसमें यदि आप डायग्राम से इसको पहले समझ लीजिए, देखिए यहाँ पे ये आप लोग को क्या देखने को मिल रहा है, ये जो लाइट स्टेन आप लोग को देखने को मिल रहा है, ये क्या है, ये यूक्रोमेटिन है। और ये जो आप लोग को डार्क स्टेन आप लोग को देखने को मिल रहा है ये क्या है, इसको कहा जाता है हेट्रोक्रोमेटिन कहा जाता है। अब इसमें अंतर क्या होता है, तो जो लाइट स्टेन आप लोग को यानी जो यूक्रोमेटिन आप लोग को देखने को मिल रहा होता है, इसका ट्रांसक्रिप्शन बहुत ही आसानी से हो जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें लूजली अटैच होता है, यानी जो डीएनए हिस्टोन है, इस तरीके से जो हमारा डीएनए हो गया, हिस्टोन पे जो अटैच है ना, ये क्या होता है, लूजली अटैच होता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, यूक्रोमेटिन। वही हेट्रोक्रोमेटिन में देखेंगे तो जो डीएनए होता है वो हिस्टोन से क्या होता है, बिल्कुल ही टाइटली यानी कि बिल्कुल ही डेंस अटैच होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, हेट्रोक्रोमेटिन होता है। और जो यूक्रोमेटिन होता है इसका ट्रांसक्रिप्शन आसानी से होता है क्योंकि ये लूजली अटैच है, और हेट्रोक्रोमेटिन का ट्रांसक्रिप्शन नहीं हो पाता है, तो ये ट्रांसक्रिप्टली इनएक्टिव होता है क्योंकि ये क्या होता है, डेंसली अटैच होता है, ठीक है। आगे यदि हम इसके बारे में बात करें तो ये लाइट कलर का होता है और ये क्या होता है, डार्क कलर का होता है। तो यही कुछ डिफरेंट होता है यूक्रोमेटिन में एंड हेट्रोक्रोमेटिन में, ठीक है। तो अब हम क्या बात कर लेते हैं, इसके फंक्शन के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि स्ट्रक्चर तो आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि स्ट्रक्चर में हमने आप लोग को क्या-क्या बताया। एक बार देख लीजिए, स्ट्रक्चर में हमने आप लोग को बताया कि इसके न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बारे में, उसके बाद हमने आप लोग को यहाँ पे न्यूक्लियोप्लाज्म के बारे में बताया जो कि जिलेटिनस सबस्टांस है। उसके बाद हमने आप लोग को न्यूक्लियोलस के बारे में बताया जो कि फैक्ट्री ऑफ राइबोसोम्स जिसको हम कहते हैं। उसके बाद हमने आप लोग को क्रोमेटिन के बारे में बताया जो कि हमारे टू टाइप्स का होता है, यूक्रोमेटिन एंड हेट्रोक्रोमेटिन, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हमने आप लोग को बता दिया। इसके स्ट्रक्चर में यही सब आप लोग को देखने को मिलता है। अब हम देख लेते हैं किसके बारे में, इसके फंक्शन के बारे में देख लेते हैं। तो देखिए function of nucleus, nucleus का फंक्शन, तो the nucleus of a cell has many functions included. Nucleus में बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। कौन-कौन से फंक्शन होते हैं, तो सबसे पहला फंक्शन है स्टोरिंग डीएनए। ये डीएनए को स्टोर करके रखता है। तो आप लोग को पता है nucleus के अंदर ही हमारे क्या पाया जाता है, इस तरीके से क्रोमोसोम्स होता है जिसके अंदर डीएनए होता है, या फिर क्रोमेटिड में भी देखेंगे तो क्रोमेटिड में भी तो डीएनए ही है ना, डीएनए हिस्टोन से ही मिलकर बना है। तो nucleus के ही अंदर क्या पाया जाता है, डीएनए पाया जाता है, इसलिए क्या करता है, स्टोरिंग डीएनए का भी काम करता है। आगे दूसरा फंक्शन इसका क्या है, regulating gene expression. Gene expression को क्या करता है, रेगुलेट करने का काम करता है। क्योंकि क्या जीन एक्सप्रेशन का मतलब क्या होता है कि हमारे डीएनए से आरएनए का बनना, आरएनए से प्रोटीन का बनना, और प्रोटीन से हमारे जो भी एंजाइम्स हो गए या फिर जो भी काम हो गया तो वो तो हमारे जीन को ही एक्सप्रेस कर रहे हैं ना, तो उसको क्या करता है, ये रेगुलेट करने का काम करता है जो हमारा nucleus होता है वो। क्योंकि आप लोग को पता होगा कि जो भी हमारा जैसे कि जो हमारा डीएन डीएनए रेप्लिकेशन हो गया या फिर ट्रांसक्रिप्शन हो गया, यानी डीएनए से आरएनए का बनना हो गया, या फिर ट्रांसलेशन हो गया। ट्रांसलेशन यदि छोड़ दें हम आरएनए प्रोसेसिंग तक देखें तो वो सारी प्रोसेस कहाँ पे होती है, nucleus के ही अंदर पाई जाती है। उसके बाद ट्रांसलेशन ही एक बस ऐसा प्रोसेस है जो कि आपका साइटोप्लाज्म में होता है, नहीं तो डीएनए रेप्लिकेशन हो गया या और आपका ट्रांसक्रिप्शन हो गया, आरएनए प्रोसेसिंग हो गई, वे सारी प्रोसेस आप लोग की कहाँ होती है, तो इस nucleus के ही अंदर होता है। इसलिए ये क्या करता है, रेगुलेट करता है जीन के एक्सप्रेशन को।
आगे आप लोग का क्या बताया गया है, कोऑर्डिनेटिंग सेल एक्टिविटीज़। ये सेल की एक्टिविटीज़ में क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता रहता है। कैसे, तो हमारे कितना प्रोटीन को बनाना है, कितना प्रोटीन को नहीं बनाना है, इन सभी में क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है। सेल डिवीजन कब करना है, सेल का ग्रोथ कब करना है, सेल की एक्टिविटीज़ के लिए, इस सभी में क्या करता है, ये कोऑर्डिनेट करता रहता है। और नेक्स्ट आप लोग का फंक्शन क्या है, maintaining gene security. Gene security को ये क्या करता है, मेंटेन करके रखता है। नेक्स्ट फंक्शन है आप लोग का controlling enzyme synthesis. Enzyme synthesis जो होता है, जो कि हमारा एंजाइम्स बनता है, उसके सिंथेसिस को भी ये क्या करता है, कंट्रोल करके रखता है कि कब हमें एंजाइम्स को बनाना है, कब हमें एंजाइम्स को नहीं बनाना है। जब आवश्यकता होगी तभी बनेगा, जब नहीं होगी तो नहीं बनेगा। तो इसको कंट्रोल करने का काम कौन करता है, तो nucleus ही करता है। इसलिए तो इस nucleus को हम क्या कहते हैं, सेंटर ऑफ द सेल्स कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोग का क्या है, नेक्स्ट फंक्शन है आप लोग का DNA replication, transcription and RNA processing all take place within the nucleus. ये nucleus के अंदर होता है, यानी डीएनए रेप्लिकेशन किसे कहते हैं, डीएनए से डीएनए का बनना ही हमारे क्या कहलाता है, डीएनए रेप्लिकेशन। डीएनए से ही डीएनए का बनना डीएनए रेप्लिकेशन कहलाता है। अब डीएनए से हमारा आरएनए बन रहा है तो इसको हम क्या कहते हैं, डीएनए से आरएनए का बनना ट्रांसक्रिप्शन कहलाता है। आरएनए प्रोसेसिंग किसे कहते हैं, तो डीएनए से जब आरएनए बनता है ना तो इस आरएनए को कहा जाता है एचएनआरएनए कहा जाता है। इसे हमारा ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस के द्वारा होता है। उसके बाद इस आरएनए का क्या होता है, प्रोसेसिंग होती है, जिसमें क्या क्या होता है, तो इस आरएनए के प्रोसेसिंग में क्या क्या शामिल होता है, हमारा कैपिंग होता है, टेलिंग होता है एंड स्प्लाइसिंग। ये तीन प्रोसेस होती हैं आरएनए के प्रोसेसिंग में। तो ये सारी जो प्रोसेस होती है ना, ये कहाँ पे होती हैं, ये nucleus के ही अंदर आप लोग को देखने को मिलेगा। अब जब आरएनए का प्रोसेसिंग हो जाता है ना, इस एचएनआरएनए का प्रोसेसिंग हो जाएगा, तो प्रोसेसिंग के फलस्वरूप हमारा क्या बनता है, एमआरएनए बनता है। अब ये जो एमआरएनए बना है, अब ये एमआरएनए कहाँ पे जाएगा, साइटोप्लाज्म में जाएगा। अब फाइनल स्टेज जो होता है जीन एक्सप्रेशन का, जो कि हमारा ट्रांसलेशन होता है, यानी इस एमआरएनए से प्रोटीन का बनना, ये फाइनल स्टेज होता है। तो ये कहाँ पे होगा, तो ये ही एक बस प्रोसेस है जो कि साइटोप्लाज्म में होता है, नहीं तो और जितना भी होता है वो सभी के सभी हमारा nucleus में होता है। बस एमआरएनए से जो प्रोटीन हमारा ट्रांसलेशन के प्रोसेस के द्वारा बनता है, यही एक ऐसा प्रोसेस है जो कि कहाँ पे होता है, साइटोप्लाज्म में होता है, ठीक है। तो ये आप लोग का फंक्शन है टोटल आप लोग का nucleus का, ठीक है। तो nucleus को हम क्या कहते हैं, nucleus को जो होता है control centre of the cells भी कहा जाता है, ये आप लोग याद रखिएगा। और ये सारे जो फंक्शंस होते हैं ये आप लोग के nucleus के अंदर होते हैं। तो यदि आप लोग को ये वीडियो समझ में आया होगा, आप लोग के हेल्पफुल रहा होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जिस भी टॉपिक पे आप लोग को वीडियो चाहिए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा।